पुष्प, हम आज पुष्प के बारे में पढ़ेंगे। तो पुष्प जो होता है वह आवृतबीजी पौधों में पाया जाता है। पुष्प पौधों का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। तो पुष्प की यदि हम परिभाषा देखेंगे तो पुष्प जो होता है वह एक रूपांतरित प्ररोह होता है। पुष्प जो है वह एक रूपांतरित प्ररोह होता है। यहाँ पर जो पुष्प है वह पौधों में एक जनन अंग के रूप में कार्य करता है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि पुष्प एक रूपांतरित प्ररोह है जो जनन क्रिया में भाग लेता है। पुष्प जो है वह आवृतबीजी पौधों में ही पाया जाता है और यह जनन अंग के रूप में कार्य करता है। पुष्प से ही फल एवं बीज का निर्माण होता है। उसके बाद यदि हम एक पुष्प का स्ट्रक्चर देखते हैं, यह एक प्रारूप पुष्प का संरचना है जिसमें हम इसके भागों को देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे, नीचे से शुरू करते हैं कि जो ये डंठल होता है, है ना, ये क्या है, पुष्प का डंठल होता है जिसको कहा जाता है पुष्प वृंत। पुष्प वृंत है। उसके बाद ये वाला जो भाग रहता है जिसको थैलस कहते हैं, यह है पुष्पासन। ये पुष्प का आधारी भाग होता है और पूरे जितने भी पुष्प के भाग होते हैं उसका ये आधार होता है, इसीलिए इनको पुष्पासन कहा जाता है। उसके बाद पुष्प में इसके बाहर की ओर एक संरचना दिखाई देती है जिसको कहा जाता है, ये वाला हरे कलर का जो रहता है सभी फूलों में, इसको कहा जाता है बाह्य दल पुंज। ठीक है, ये संख्या में पाँच छः के होते हैं, अधिकतर पाँच होते हैं। तो एक साथ इनको क्या कहा जाता है, बाह्य दल पुंज कहा जाता है। और केवल एक को क्या बोलेंगे, एक पंखुड़ी को बाह्य दल कहते हैं। उसके बाद बाह्य दल के बाद आता है जो कलर वाले जो पंखुड़ियाँ होती हैं उसको कहा जाता है दल पुंज।
अब आते हैं हम पुष्प के मेन भाग में। तो बीच वाला जो ये पोर्शन दिखाई दे रहा है, यह है जयांग, और ये जो आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है ये वाला, ये है पुमंग। तो इस प्रकार से फूलों में एक नर और एक मादा दोनों ही जनन अंग होते हैं। इसी कारण से ऐसे पुष्प जिनमें नर एवं मादा दोनों ही अंग पाए जाते हैं तो वे क्या कहलाते हैं? द्विलिंगी कहलाते हैं, है ना। तो अब हम इसको देखते हैं। ये है उसका जयांग, है ना, जो स्त्री केसर से मिलकर बने होते हैं। जयांग है ये, ये क्या है, किससे मिलकर बने होते हैं ये? स्त्री केसर से, यानी कि ये पुष्प के मादा भाग होते हैं। उसके पश्चात ये वाला जो भाग रहता है इसको कहा जाता है पुमंग। पुमंग जो है वो पुंकेसरों से मिलकर बने होते हैं ये। तो इस तरीके से ये नर भाग होता है और जयांग जो है वो पुष्प का मादा भाग होता है। अब हम इसके, ये तो हो गया इसका डायग्राम और उसके भागों के नाम। अब इसको हम आगे देखते हैं कि पुष्प में दो अंग पाया जाता है। कितने अंग पाए जाते हैं? दो अंग होते हैं, जिसमें से पहला अंग होता है सहायक अंग। तो पुष्प के सहायक अंग कौन-कौन से होते हैं? पुष्प के सहायक अंग होते हैं बाह्य दल एवं दल। तो हम यहाँ पर लिखेंगे पुष्प के सहायक अंग बाह्य दल पुंज और दूसरा होता है दल पुंज। उसके बाद इसमें दूसरा अंग होता है आवश्यक अंग। तो आवश्यक अंग के अंतर्गत इसमें आते हैं जयांग, जिसको मादा जनन अंग कहते हैं, और दूसरा आता है पुमंग, जिसको पुष्प का नर जनन अंग के नाम से जानते हैं। तो इस तरीके से है ये ये पुष्प, और पुष्प के दो अंग होते हैं, सहायक अंग जिसके अंतर्गत बाह्य दलपुंज एवं दलपुंज को रखा जाता है, जो इनमें सहायता करते हैं। लेकिन ये आवश्यक अंग के रूप में जो जयांग और पुमंग होते हैं, जयांग जो है वो बीजांड का निर्माण करते हैं और पुमंग जो है वो परागकण का निर्माण करते हैं, इसीलिए इनको आवश्यक अंग के अंतर्गत रखा गया है। अब हम देखेंगे पुष्प के भाग। पुष्प के भाग, तो अभी हमने पुष्प का ये जो मेन है, चार भाग ही होते हैं जो मेन होते हैं। तो इसमें सबसे पहले भा, भाग को हम देखेंगे बाह्य दल पुंज, ठीक है, इसको इंग्लिश में कहा जाता है कैलिक्स। कैलिक्स को देखते हैं हम, बाह्य दल पुंज को।
तो इसमें देखते हैं कि जो बाह्य दल पुंज है वो क्या होता है करके। तो ये पुष्प का क्या है? सहायक अंग होता है और इसकी जो इकाई होती है है ना, यहाँ पर हम लिख लेते हैं, यह पुष्प का सहायक अंग है। और क्या होती है कि इसकी जो इकाई होती है, मतलब बाह्य दलपुंज किससे मिलकर बनी होती है, इसकी इकाई को बाह्य दल कहा जाता है। मतलब बाह्य दल आपस में मिलकर बहुत सारे एक साथ जब वो पंखुड़ियाँ हो जाती हैं तो उनको एक साथ क्या कहा जाता है? बाह्य दल पुंज कहते हैं। तो इसकी इकाई क्या है? बाह्य दल है। ये हरे रंग के होते हैं, ये हरे रंग के होते हैं। आपने देखा होगा फूलों में, फूलों का जो सबसे बाहरी चक्र होता है वो हरे कलर के छोटे-छोटे दिखाई देते हैं, तो उसी को कहा जाता है बाह्य दल पुंज। तो ये हरे होने के कारण से क्या करते हैं, ये हरे होते हैं और हरे होने की वजह से क्या करते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण में हेल्प करते हैं, प्रकाश संश्लेषण में मदद करते हैं। और जब जो पुष्प रहते हैं कलिका अवस्था में, जब पुष्प किस अवस्था में रहते हैं, कलिका अवस्था में होते हैं, तो यही बाह्य दलपुंज उनको क्या करते हैं, रक्षा प्रदान करते हैं, उनको सुरक्षित रखते हैं। ठीक है, जब पुष्प कलिका अवस्था में रहते हैं तो उनको क्या करते हैं, वो सुरक्षित सुरक्षित रखते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। जब पुष्प कलिका अवस्था में होते हैं तब ये बाह्य दलपुंज क्या करते हैं, उनकी सुरक्षा करते हैं, मतलब उसको ढक के रखते हैं, है ना। जब कलिका अवस्था में आपने देखा होगा कि हरे कलर के दिखाई देते हैं, तो वो हरा कलर क्या होता है, बाह्य दलपुंज ही होता है, जो फूलों को पूरी तरीक़ा से ढका हुआ होता है। और ये हरे रंग के छोटे-छोटे होते हैं, जिस कारण से ये प्रकाश संश्लेषण में मदद करते हैं और पौधों का भोजन बनाने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से था ये बाह्य दलपुंज। अब दूसरा हम देखते हैं दलपुंज।
दूसरा है दल पुंज। तो दल पुंज जो है वो किससे मिलकर बना होता है? दल से मिलकर। दल से मिलकर दल पुंज बनता है। दल पुंज बनता है। मतलब फूलों का जो सबसे सुंदर वाला भाग होता है, जो पंखुड़ियाँ होती हैं, जो कलर कलर के दिखाई देते हैं, उसी को कहा जाता है दल। तो यही दल आपस में मिलकर जब चार से पाँच संख्या में होती हैं तो उन सबको एक साथ क्या कहा जाता है? दल पुंज कहते हैं, है ना। इसको इंग्लिश में कैरोला कहा जाता है, कैरोला। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि ये कैसे होते हैं। दल रंगों वाले होते हैं, आकर्षक रंगों वाले होते हैं। ये अलग-अलग रंग के दिखाई देते हैं, जिससे फूलों की क्या होती है, सुंदरता बढ़ती है। तो इनमें जो रंग होते हैं वो आकर्षित रंग के होते हैं और इनका जो रंग रहता है, ये दल रंग, सुगंध और मकरंद। मकरंद जो फूलों में चिपचिपा पदार्थ निकलता है उसी को कहा जाता है मकरंद। मकरंद के कारण कीटों को क्या करते हैं, ये आकर्षित करते हैं, कीटों को आकर्षित करते हैं। और जब कीट आकर्षित होकर इन पुष्पों पर बैठते हैं तो कौन सी क्रिया होती है? पर परागण की क्रिया होती है। पर परागण क्रिया में हेल्प होती है, है ना। तो इस तरीके से जितने सुंदर दल दिखाई देते हैं उतने ही कीट उस पर आकर्षित होकर आते हैं और पर परागण की क्रिया होती है, जिससे नए लक्षणों वाले पुष्पों का विकास होता है। तो इस प्रकार से था ये दलपुंज। तो पौधों में, पुष्पों में जो कलर वाली पंखुड़ियाँ होती हैं उसी को दलपुंज कहा जाता है। ये आकर्षक रंग वाले होते हैं, जिससे कीट आकर्षित होकर पर परागण की क्रिया में मदद करते हैं। आगे तीसरा भाग हम देखते हैं पुमंग। तो पुमंग जो है वह पुष्प का नर जनन अंग होता है। पुमंग क्या है? पुष्प का नर जनन अंग होता है, है ना। ये क्या करते हैं? जनन में भाग लेते हैं। तो ये जो पुमंग होता है वो किससे मिलकर बना होता है? तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, इसकी इकाई को पुंकेसर कहा जाता है।
पुंकेसर कहते हैं। मतलब बहुत सारे इस प्रकार से पुंकेसर आपस में मिलकर क्या करते हैं, एक समूह का निर्माण करते हैं, जिसको क्या कहा जाता है, पुमंग कहते हैं। तो इसकी इकाई को क्या कहते हैं, पुंकेसर कहते हैं। प्रत्येक पुंकेसर जो है, प्रत्येक पुंकेसर तीन भाग से मिलकर बने होते हैं। कितने भाग से मिलकर बने होते हैं? तीन भाग से मिलकर बने होते हैं। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, पहला भाग ये होता है, उसके बाद दूसरा भाग इसका परागकण और तीसरा भाग ये तंतु होता है, है ना। तो ये क्या है, एक पुंकेसर का चित्र है जो तीन भागों से मिलकर बना होता है। जैसे कि ये वाला जो भाग होता है, जो पुष्प के आधारी भाग से लगे हुए होते हैं, इसको कहते हैं पुतंतु। अब यही पुतंतु क्या करता है, पराग कोश को पुष्पों से जोड़े रखने में मदद करता है। दूसरा भाग होता है, ये जो आपको दो चैम्बर दिखाई दे रहे हैं, इसको कहा जाता है पराग कोश। उसके पश्चात पराग, जो दो पराग कोश रहते हैं वो जिस स्थान से आपस में जुड़े होते हैं उसको कहा जाता है योजी, या इसी को इंग्लिश में कहा जाता है कनेक्टिव। ठीक है, दो परागकोश आपस में जिस स्थान से जुड़े होते हैं उसको कनेक्टिव कहा जाता है। तो इस तरीके से जो पुंकेसर होते हैं वो तीन भागों से मिलकर बने होते हैं। ये क्या है, ये पराग कोश होते हैं जिसमें परागकण भरे होते हैं और यही परागकण क्या है, नर युग्मक होता है। ये क्या है, पराग कण, जिसको नर युग्मक के नाम से जाना जाता है। यही क्या करता है, जब जयांग में परागण की क्रिया के द्वारा जब पहुंचता है तो वहाँ पर नर युग्मक व मादा युग्मक मिलने के पश्चात निषेचन की क्रिया होती है और वहाँ पर बीज का निर्माण होता है। उसके बाद अगला हम देखेंगे जयांग। तो जिस प्रकार से पुमंग क्या है, नर नर जनन अंग है, उसी प्रकार से जयांग जो है वो पुष्पों का मादा जनन अंग है। जयांग क्या है, जयांग पुष्प का मादा जनन अंग है। जयांग जो है वह स्त्री केसर से मिलकर बने होते हैं। स्त्री केसर से मिलकर बने होते हैं। मतलब जो जयांग होता है वह स्त्री केसरों का समूह होता है और बहुत सारे स्त्री केसर को एक साथ क्या कहा जाता है? जयांग कहते हैं। यह एक मादा जनन अंग है। यहाँ पर बीज का निर्माण होता है। यहाँ पर निषेचन की क्रिया होती है और निषेचन क्रिया के पश्चात बीज का निर्माण होता है। जयांग भी तीन भागों से मिलकर बने होते हैं। ये तो यह एक, एक जयांग का संरचना है जिसमें तीन भाग होता है। सबसे ऊपर भाग होता है वर्तिकाग्र, उसके बाद बीच का जो लंबी नली होती है उसको कहा जाता है वर्तिका, और ये है अंडाशय या ओवरी जहाँ पर बीज का निर्माण होता है। तो इस तरीके से जो जयांग जो है वो तीन भागों से मिलकर बनी होती है। वर्तिकाग्र क्या करता है, जब यहाँ से पुंकेसर के परागकण जब इनमें स्फुटन की क्रिया होती है तो ये परागकण किसी भी माध्यम से या कीटों के माध्यम से कहाँ पहुँचती है, जयांग के वर्तिकाग्र पर। तो इस क्रिया को कहा जाता है परागकणों का पराग कोश से निकलकर वर्तिकाग्र तक पहुँचने की प्रक्रिया कहलाती है परागण। और परागण क्रिया के पश्चात जब यहाँ पर परागकण आ जाते हैं तो ये कहाँ ये नर युग्मक कहाँ जाते हैं, वर्तिकाग्र से होते हुए वर्तिका में पहुँचते हैं और यहाँ पर पहुँचने के बाद वो सीधे कहाँ पहुँच जाते हैं, मादा युग्मक। फिर फिर यहाँ पर दोनों में निषेचन की क्रिया होती है और बीज का निर्माण होता है। तो इस तरीके से फूलों से फलों का निर्माण होता है और फिर उनसे बीज का निर्माण होता है। तो ये है पुष्पों के भाग। पुष्प में मेन चार भाग होते हैं, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, फिर है पुमंग और चौथा होता है जयांग। जयांग जो है वो स्त्री केसरों का समूह होता है, पुमंग पुंकेसरों का समूह होता है, दलपुंज दलों का समूह होता है और बाह्य दलपुंज बाह्य दलों का समूह होता है।